Hi welcome to my channel. इस पार्ट में हम समझेंगे profit percentage. तो ध्यान समझिएगा, what is the profit percentage. तो इसको समझने के लिए मतलब कि profit को हमें क्या करना है कि परसेंटेज के फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो कैसे करते हैं कन्वर्ट, या फिर profit percent का कंसेप्ट क्या है, ये पहले समझ लेते हैं। ये समझने के लिए पहले आपको समझना पड़ेगा परसेंटेज क्या होता है, what is percentage. तो आप थोड़ा समझ लीजिए यहाँ पर बेसिक कॉन्सेप्ट परसेंटेज का। देखिए परसेंटेज का मतलब ये होता है कि हंड्रेड में कितना, मतलब इसका जो मीनिंग है वो बस यही कहता है कि हंड्रेड में कितना। मान लीजिए एक्स लिखा गया है कि हंड्रेड में मान लीजिए एक्स, ये जो फ्रैक्शन होता है, देखिए फ्रैक्शन से ही सारे कॉन्सेप्ट निकलते हैं। फ्रैक्शन में जो डिनोमिनेटर होता है वही बहुत महत्वपूर्ण होता है, वेरी इंपॉर्टेंट होता है। इसमें क्या होता है कि हंड्रेड रुपीज यदि डिनोमिनेटर में दिया हुआ है और ऊपर यदि एक्स है तो इसी को हम लिखते हैं एक्स परसेंट, मतलब कि एक्स पर हंड्रेड, पर मतलब कि अपान होता है, ठीक है। इसीलिए जो डिनोमिनेटर है वो अपान में जो रहेगा, पर के बाद जो आता है वही है। तो परसेंट, पर मतलब कि जो अपान के नीचे आता है, सेंट मतलब हंड्रेड, तो जो समथिंग परसेंट मतलब कि एक्स परसेंट मतलब कि एक्स कितने में, हंड्रेड में। समझ में आ रहा है? मतलब कि यहाँ पर जो लिखा गया है एक्स परसेंट, इसी को हम लिखेंगे एक्स परसेंट, इसका मतलब कि हंड्रेड में एक्स या फिर x percent, x पर मीन्स ये वाली line and cent, cent means hundred, तो एक्स पर सेंट। <laughs> ओके, तो ये जो फ्रैक्शन है इसमें जो डिनोमिनेटर जो बताता है वो बताता है कि ये इतने में ये कितना है, ठीक है। तो हंड्रेड में यदि आप जो भी निकालते हैं ना, जितना भी निकालेंगे उसको बोलेंगे परसेंट, उतना परसेंट। मान लीजिए मैं बोलता हूँ यहाँ पर टू अपान हंड्रेड, इसका मतलब कहेंगे कि ये लिखा है टू परसेंट, मतलब हंड्रेड में दो रुपीज। या फिर मैं कहूँ कि यहाँ पर मान लीजिए कि हंड्रेड मार्क्स का आपका एग्जाम होता है और आप पाते हो एटी, एटी मार्क्स, मतलब तो आप कहेंगे कि मैं एटी परसेंट मार्क्स पाया हूँ, मतलब हंड्रेड में कितना मार्क्स पाया हूँ, हंड्रेड मार्क्स, एटी मार्क्स। तो परसेंटेज का मतलब ये होता है। तो यहाँ पर profit एक वर्ड यूज कर दिया है, ऐड कर दिया है। तो जब profit यहाँ पे यूज कर दिया तो इसका मतलब कि हंड्रेड में कितना profit हो रहा है, तो हंड्रेड क्या मानेंगे, C.P या S.P, ये समझना पड़ेगा आपको। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ फिर से एक बार, profit percent. What is profit percentage. देखिए profit percentage जो होता है, यदि एक पर्सन है मान लीजिए और वो क्या कर रहा है कि कुछ चीज़ें खरीद रहा है, ठीक है। यदि वो खरीदा कोई चीज़ तो C.P कुछ लगेगा उसका, है कि नहीं, Cost Price कुछ ना कुछ होगा। तो C.P मान लेते हैं कि हंड्रेड रुपीज़ है, ठीक है, हंड्रेड रुपीज़, और S.P जो है कुछ अधिक होगा क्योंकि profit यहाँ पे हो रहा है, तो profit होगा तो मान लीजिए कि वन हंड्रेड फोर रुपीज़ आपने S.P. ले लिया। तो यहाँ पर जो profit हुआ वो क्या आएगा, Profit इक्वल टू, तो यहाँ पे जो profit आएगा वो आएगा S.P. माइनस C.P. तो यहाँ पे जो माइनस करेंगे तो मिलेगा आपको फोर रुपीज, है कि नहीं, hundred four minus hundred four rupees. तो जी profit आया है फोर रुपीज का, इसी को हमें बताना है कि कितना परसेंट हुआ। तो परसेंट ना, मतलब पर मतलब देखिए अब यहाँ पर परसेंटेज का यूज हो रहा है, ठीक है। तो फोर रुपीज जो है कितना परसेंट है, मतलब किसमें से कितना परसेंट है कि नहीं, ये समझाना पड़ेगा ना कि हंड्रेड में ये फोर जो लिया गया है तो हंड्रेड क्या है, ये जो डिनोमिनेटर में यहाँ पर दिया था, यहाँ पर जो हमने लिया था हंड्रेड क्या था, मार्क्स था, नंबर ऑफ मार्क्स। तो नंबर ऑफ मार्क्स यदि हंड्रेड है तो हंड्रेड मार्क्स में से यदि एट्टी मार्क्स पाया है तब बोलते थे हम लोग एट्टी परसेंट। तो यहाँ पर भी तो कुछ करना पड़ेगा। तो जो नीचे लेते हैं हम लोग कहते हैं C.P जब हंड्रेड रहेगा, मतलब जब खरीद रहे हैं यदि हंड्रेड रुपीज़ में तो हंड्रेड रुपीज़ से कितने ज़्यादा S.P में आप बेच रहे हो उसी को बोलते हैं परसेंट। मतलब कि आपने जो फोर रुपीज़ में खरीदा कितना C.P लगा, हंड्रेड रुपीज़, तो हंड्रेड में आपने फोर रुपीज़ का profit पाया। इस बात को हम लिखते हैं इस तरीके से profit percent, मतलब कि आप यहाँ पर समझेंगे profit percent का मतलब हो गया कि profit जितना हुआ तो C.P कितना था। C.P जब हंड्रेड होता है, C.P आपका जब हंड्रेड होगा तो हंड्रेड C.P में profit कितना हुआ, तो यहाँ पे फोर आया, इसका मतलब आप कहोगे कि फोर परसेंट profit हुआ। लेकिन जरूरी नहीं है कि हमेशा C.P जो है हंड्रेड हो, C.P कुछ और भी हो सकता है। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको कहूँ कि वन अपान टू है, तो वन अपान टू में क्या आप समझोगे, इसका मतलब समझोगे कि टू में एक लिया गया है, टू में से एक लिया गया तो इसको कितना परसेंट बोलोगे आप? तो हम तो जानते नहीं है इसका परसेंटेज में तभी कन्वर्ट कर पाओगे ना जब डिनोमिनेटर क्या हो, हंड्रेड हो। यहाँ पे तो डिनोमिनेटर टू है ना, तो कन्वर्ट करना मुश्किल है। तो हमें करना क्या होता है कि जब भी किसी फ्रैक्शन को हम कन्वर्ट करते हैं परसेंटेज में तो केवल हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो ये आ जाता है क्या, परसेंटेज। मतलब कि ये टू से कटेगा फिफ्टी आ जाएगा, मतलब क्या है फिफ्टी परसेंट है ये। वन अपॉइंट टू क्या है, फिफ्टी परसेंट है। तो वैसे ही यहाँ पर भी होगा, जरूरी नहीं है कि C.P हमेशा हंड्रेड में दिया हो। इसीलिए क्या करेंगे कि profit percent का फॉर्मूला जो बनाएंगे वो बनाएंगे इस तरीके से कि profit में जब हम C.P से डिवाइड करके हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें मिल जाएगा profit percent. Profit percent मतलब जो भी यहाँ पर रहेगा, मतलब मल्टीप्लाई करने में जो भी मिलेगा आपको profit percent यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो एक बात बताइए, आपको ये कंफ्यूजन हो रहा होगा कि हंड्रेड से क्यों मल्टीप्लाई किया जाता है, है कि नहीं? तो ये भी कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्लियर कर ही लेते हैं।
ध्यान समझिएगा, यदि मान लीजिए कि आपके पास है एक नंबर, जैसे कि इसको मैं इरेज कर देता हूँ यहाँ पे और वन अपन टू ही ले लेता हूँ, समझ लीजिए कि वन अपन टू है, आपको यहाँ पर इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है। तो देखिए यहाँ पर जो परसेंटेज का कंसेप्ट पढ़े थे हम लोग, वो ये पढ़े थे कि जब नीचे डिनोमिनेटर में यदि हंड्रेड रहेगा तो जो न्यूमरेटर जो होता है वही परसेंटेज होता है। मतलब कि एक्स अपन हंड्रेड को लिख सकते हैं आप x percent, two upon hundred को लिख सकते हैं two percent, eighty upon hundred को लिख सकते हैं एट्टी परसेंट। मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, जब डिनोमिनेटर हंड्रेड रह रहा है तो न्यूमरेटर जो होता है वही परसेंटेज होता है। तो वन अपान टू को क्या करेंगे कि इसका जो डिनोमिनेटर है उसको हंड्रेड यदि ला दें तो जो न्यूमरेटर आएगा कन्वर्ट करने के बाद वही न्यूमरेटर परसेंटेज होगा। इसका मतलब कि इसको लिख देंगे हम इस तरीके से, पहले हम टू को क्या करते हैं वन कर लेते हैं, तो न्यूमरेटर में टू से डिवाइड कर दीजिए और डिनोमिनेटर में भी टू से डिवाइड कर दीजिए, तो क्या हो जाएगा, ऊपर तो वन अपन टू रहेगा, नीचे हो जाएगा वन। ठीक है, अब ये वन में यदि हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दें डिनोमिनेटर में और न्यूमरेटर में भी हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दें ताकि कुछ मतलब चेंज ना हो, यदि ऐसा कर सकते हैं ना, हंड्रेड से ऊपर मल्टीप्लाई कर सकते हैं और नीचे भी कर सकते हैं, तो ये नीचे जो डिनोमिनेटर है ना वो हंड्रेड आ जाएगा, मतलब कि one upon two into hundred whole upon यहाँ पे आ जाएगा हंड्रेड। तो अब देखिए यहाँ पर हमने कर लिया ना ये हंड्रेड, इसका मतलब कि जिसका परसेंटेज फॉर्म क्या होगा, जो न्यूमरेटर में होता है वही आ जाता है। तो इसका जो न्यूमरेटर में है वो यहाँ पर one upon two into hundred है, तो one upon two into hundred percent में आ जाएगा, मतलब कि इसी को काटेंगे जब हम फिफ्टी आएगा, मतलब कि आ जाएगा फिफ्टी परसेंट आ जाएगा। समझ में आया फिफ्टी परसेंट कैसे आया? तो यहाँ पर कहने का मतलब है जब भी आप कोई फ्रैक्शन दिया हो उसमें बस हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, वह परसेंटेज में कन्वर्ट हो जाता है। तो इस तरीके से होता है, मतलब हम डिनोमिनेटर को क्या करते हैं हंड्रेड करते हैं तभी वो कन्वर्ट होता है, न्यूमरेटर आ जाता है हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके इस तरीके से, और इसी को हम लिख देते हैं फिफ्टी परसेंट। तो वही हमने यहाँ भी किया है, यदि C.P. हंड्रेड में नहीं दिया रहेगा तो आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दोगे तो profit percent मिल जाएगा। तो हमने समझ लिया कि profit percent होता क्या है। ओके, तो यहाँ से हमने मिल गया कि हम profit percent यहाँ लिख सकते हैं कि profit, एक्चुअली हमने लिखा हुआ है profit percent इक्वल टू इतना, ठीक है, यहाँ पर इंप्लाइज लगा देते हैं, तो हमारा ये मिल चुका है। अब यहाँ से हम एक फार्मूला बना रहे हैं, देखिए ये हमारा बन गया एक फार्मूला, इसको आप याद कर लोगे पूरी तरह से। इसके बाद से यहाँ से एक और फार्मूला बनेगा आपका, C.P निकल जाएगा। C.P को आप इधर करोगे, profit को इधर करोगे, या फिर C.P से मल्टीप्लाई करोगे तो profit निकल जाएगा। मतलब ओनली profit निकालना हो आपको कि profit कितना हुआ, यदि परसेंटेज दिया है, परसेंटेज profit दिया हुआ है तो profit कितना हुआ, तो C.P से इधर मल्टीप्लाई कर दीजिए, means CP multiplied by profit percent Profit percent whole upon hundred. ये जो हंड्रेड है डिवाइड करना पड़ेगा। तो Profit यदि आपको निकालना है कि Profit कितना रुपीस हुआ, तो C.P. में profit percent जो भी दिया हुआ है, दो परसेंट, पाँच परसेंट, दस परसेंट, बीस परसेंट जो भी दिया रहेगा, C.P. मल्टीप्लाई कर दोगे और अपान डिवाइड कर दोगे हंड्रेड से, तो आपका मिल जाएगा Profit. तो ये आपका एक फॉर्मूला बन गया। ये भी एक, ये हमने कैसे निकाला, यहीं से निकाला है। Profit को निकालने के लिए C.P. से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और हंड्रेड से डिवाइड करना पड़ेगा। ठीक है, तो हमने ये निकाल लिया। अब Profit निकल गया आपका। तो अब यहाँ पर एक और फॉर्मूला बनाएंगे हम, और वो यहाँ से बनेगा। देखिए यहाँ से हम S.P. निकाल सकते हैं। Profit इक्वल क्या होता है, Profit इक्वल टू होता है S.P. माइनस C.P. तो यहाँ से आपको एक फॉर्मूला निकालना है और वो निकालना है S.P. बराबर, S.P. बराबर क्या हो जाएगा, Profit में जब C.P. ऐड करेंगे तो निकलेगा। मतलब कि हम जब C.P. में ऐड कर देते हैं Profit यहाँ से, है कि नहीं, आपको निकालना है S.P., तो क्या करना पड़ेगा, C.P. को भेजना पड़ेगा राइट हैंड साइड में, तो C.P. जाएगा, सॉरी लेफ्ट हैंड साइड में, तो जब लेफ्ट में जाएगा तो क्या होगा, ऐड हो जाएगा, तो C.P. प्लस Profit हो जाएगा। और इस फार्मूले में यदि हम C.P. की वैल्यू, सॉरी Profit की वैल्यू यहाँ पर इतना रखते हैं तो एक फार्मूला बन जाएगा। और यहाँ से क्या बनेगा देखते हैं हम ध्यान से। तो C.P. तो उतना ही रहे रखिए यहाँ पर, यहाँ पर Profit की जगह पे profit percent इसका रख दीजिए, तो मिलेगा आपको C.P. Multiplied by profit percent whole upon hundred. अब इन दोनों में से यहाँ न्यूमरेटर, यहाँ से लेफ्ट हैंड, ये दोनों टर्म्स में से आप C.P. कॉमन ले लीजिए। C.P. कॉमन लेंगे तो यहाँ मिलेगा वन प्लस यहाँ मिलेगा profit percent, यहाँ मिलेगा profit percent अपान नीचे मिलेगा हंड्रेड। ठीक है, अब यहीं पर आप क्या करो कि C.P. और यहाँ पे हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो इधर, क्या मिल जाएगा, हंड्रेड प्लस profit percent, मतलब एलसीएम ले लो बस, अपान वन करके एलसीएम ले लो, तो एलसीएम हंड्रेड होगा और सॉल्व करोगे तो इतना ही आएगा। मतलब कि मिल गया आपको S.P. बराबर C.P. In bracket hundred plus profit percent upon hundred. मतलब ये एक और फॉर्मूला निकल गया आपका। तो ये सब फार्मूला रटने वाला नहीं है। आप यदि केवल ये याद रखते हैं कि Profit बराबर होता है C.P. Into profit percent upon hundred, तो S.P. बराबर निकल जाएगा C.P. In bracket hundred plus profit percent upon hundred. मतलब कि आप S.P. निकाल सकते हैं यदि C.P. दिया हुआ है और profit percent दिया हुआ है तो। <coughs> सॉरी, तो यहाँ पर ये फॉर्मूला आप समझ गए। तो आपको यहाँ पर ये फॉर्मूला, ये वाला फॉर्मूला जो है ये याद करना है और ये याद कर लेना है और ये याद कर लेना है। यदि तीनों फॉर्मूले आप याद रखते हैं तो profit percent से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस आप कर लेंगे। मैं ये गारंटी के साथ कर सकता हूँ, दावे के साथ कर सकता हूँ। ओके, तो अगले वाले पार्ट में हम पढ़ेंगे लॉस परसेंटेज। ओके, तो बाय।